नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आरोग्य मंत्र में। मैं हूं नीरजा। शय्या मूत्र यानी कि सोते समय बिस्तर गीला करना उपहास का नहीं, उपचार का विषय है। जी हाँ, इस अवस्था में जो लोग होते हैं वो बहुत ही शर्मिंदगी महसूस करते हैं। तो आइए जानते हैं हमारे Ayurveda गुरु डॉक्टर प्रताप चौहान से कि Ayurveda ऐसी अवस्था में ऐसे लोगों के लिए क्या कर सकता है। आइए बात करते हैं डॉक्टर प्रताप चौहान से। डॉक्टर साहब नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार जी, शुक्रिया जी।
तो डॉक्टर साहब, आज का जो हमारा विषय है वो है Bedwetting.
जी।
जो जैसा कि मैंने कहा कि जिन लोगों को ये रोग होता है या ये अवस्था में होते हैं उन्हें बहुत ही शर्मिंदगी महसूस होती है।
जी, काफ़ी एम्बेरसिंग होता है, ख़ास तौर से एक तो छोटे बच्चों का तो होता ही है, चार पाँच साल तक तो एक नॉर्मल है वो, लेकिन उसके बाद भी कुछ लोगों का जो है Bedwetting का प्रॉब्लम चालू रहता है।
जी। जी।
दस बारह साल के हो जाएं, कई तो मेरे पास ऐसे होते हैं कि बीस पच्चीस वर्ष की आयु में भी उनको ये प्रॉब्लम चालू रहती है।
हम्म हम्म। जी।
तो एम्बेरसिंग अपने लिए भी है और एक बड़ी जो है एक अजीब सी प्रॉब्लम है।
जी।
कहीं पर भी आप जाएं, किसी के घर जाएं, कहीं रिश्तेदारी में जाएं, कहीं होटल में जाके रुकें और वहाँ पर ये प्रॉब्लम अगर हो जाती है तो अपने आप को बड़ा एम्बेरसिंग फील होता है।
जी। जी। तो इसलिए आज हमने ये विषय उन्हीं सभी लोगों के लिए रखा है एंड I am sure हमारे दर्शक हमारा आज का विषय बहुत ही ध्यान से देखेंगे।
जी।
और मैं बता दूं हमारे दर्शकों को हमारा हेल्पलाइन नंबर और आपका लाइफलाइन नंबर जो है zero one two nine four zero four zero four zero four. आप इस नंबर पर हमें कभी भी फ़ोन कर सकते हैं। Jiva Ayurveda के एक्सपर्ट टीम ऑफ डॉक्टर्स आपको कॉल बैक करेंगे और डिस्कस करेंगे आपकी प्रॉब्लम पूरे डिटेल में। तो आइए बात करते हैं डॉक्टर प्रताप चौहान से Bedwetting के बारे में। जी, तो सबसे पहले डॉक्टर साहब मैं जानना चाहूँगी और हमारे सभी दर्शक ये जानना चाहेंगे कि ये जो रोग है या ये जो अवस्था है, प्रॉब्लम है, ये क्यों होती है?
देखिए, आम तौर पर बच्चा जब पैदा होता है तो चार पाँच साल उसकी जो यूरिनेशन होती है, जो पेशाब करने की जो उसकी है, वो इनवॉलेंट्री होती है, उसको पता नहीं चलता है।
हम्म।
लेकिन उसके बाद उसका कंट्रोल उसमें आ जाता है, उसको कंट्रोल आ जाता है, फिर वो बताएगा आपको कि मुझे टॉयलेट जाना है और धीरे धीरे फिर ये आदत जो है रात वाली ख़त्म हो जाती है। लेकिन कुछ लोगों में कंटिन्यू रहती है। दो प्रकार का जो है Bedwetting देखने को मिलता है। एक प्राइमरी, प्राइमरी यानी कि जिसमें बंद ही नहीं हुआ, वो चालू ही रहा है, वो दस बारह साल पंद्रह साल के हो गए हैं फिर भी वो चालू है इसमें।
हम्म, हम्म, हम्म।
दूसरा जो है सेकेंडरी होता है कि बचपन में ठीक हो गया था लेकिन बाद में वो दस बारह साल के हुए तो फिर चालू हो जाता है। कुछ ऐसे केसेस भी होते हैं।
अच्छा। हम्म, हम्म।
तो इसके जो मूल कारण हैं कारण वैसे देखा जाए तो हम Ayurveda की दृष्टि से देखें तो पित्त की अधिकता, यदि मूत्र मार्ग में यानी urinary system में पित्त ज़्यादा है, गर्मी ज़्यादा है तो उसके कारण होता है।
जी।
या फिर जो ऐसा देखा गया है कि अगर यूरिनरी ब्लैडर जो है मूत्राशय, उसकी जो मांसपेशियां हैं वो कमज़ोर हैं थोड़ी सी, उसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। नर्वस सिस्टम से भी होता है, नसें जो हैं वो नसें कमज़ोर हैं, या इमोशनल डिस्टर्बेंस बच्चे को किसी प्रकार से है, कोई उसको भय है, डर लगा हुआ है, कुछ और कारण है। या इसके अतिरिक्त एक कारण और भी देखा जाता है कि अगर यूरिनरी ब्लैडर उसका साइज़ छोटा है तो वो जल्दी से भर जाता है, और रात को जब बच्चा सो रहा है या जो टीनेजर भी है वो सो रहा है तो उसको कई बार मालूम नहीं चलता, उसको पता नहीं चलता।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
और बहुत ज़्यादा लिक्विड्स का जो सेवन करें उसको भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। ख़ासतौर से शाम के समय, रात के समय बहुत ज़्यादा आप तरल पदार्थ सेवन कर रहे हैं, कुछ जूस ज़्यादा पी रहे हैं या कुछ लिक्विड चीज़ें ले रहे हैं, उसको भी प्रॉब्लम आ सकती है।
हम्म हम्म।
और एक डायबिटीज़ जिसको हो, डायबिटीज़ वालों को भी ये प्रॉब्लम हो सकती है।
उसको भी ये समस्या हो सकती है। जी।
तो कारण कई हैं, लेकिन इसका उपचार कैसे करें इसके बारे में थोड़ा विस्तार से बात करेंगे।
जी। जी।
और थोड़ा सा आपको ये बता दें कि अगर ऐसी समस्या आपको है तो अगेन मैं वही कहता हूँ कि थोड़ा सा समझने की कोशिश करनी चाहिए कि फिजिकल प्रॉब्लम है या इमोशनल प्रॉब्लम है या नर्वस सिस्टम की प्रॉब्लम है या कोई स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है।
जी, आपने वाकई में डॉक्टर साहब बहुत सारे कारण बताए और ये कारण बहुत ज़रूरी है हमारे दर्शकों को जानना।
जी। जी।
लेकिन आइए पहले बात करते हैं हमारे शो के पहले कॉलर से और जानते हैं कि उनके रोग का क्या कारण है।
जी बिल्कुल।
नमस्कार जी।
नमस्कार।
हाँ जी, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। अपना नाम बताइए,
के के पाठक बोल रहे हैं।
कहाँ से बोल रहे हैं?
सिद्धार्थनगर उत्तर प्रदेश।
अच्छा ठीक है, पूछिए Dr. Chauhan से अपना सवाल।
हाँ डॉक्टर साहब ऐसा है कि हमको पत्नी वाली दिक्कत है।
हाँ जी।
जी पत्नी की दिक्कत है।
अच्छा,
हाँ तो दो तीन मिनट के अंदर जो है वो हो जाता है।
अभी एज कितना है आपका?
थर्टी सेवन।
थर्टी सेवन। और कब से चल रही है प्रॉब्लम ये?
जी।
कितने साल हो गए आपको ये प्रॉब्लम हुए?
तो प्रॉब्लम तो करीब साल डेढ़ साल से है।
अच्छा, आप स्मोकिंग करते हैं? स्मोकिंग, तंबाकू, गुटखा वगैरह कुछ खाते हैं?
हाँ गुटखा तो खाते हैं।
जी देखिए, मैंने इसलिए पूछा है कि ज़्यादातर लोगों को जो तकलीफ़ मैंने देखी है, ये शीघ्र पतन या प्रीमेच्योर एजैकुलेशन इसको बोलते हैं, तो उसमें तंबाकू का बहुत बड़ा रोल है।
जी।
जो लोग तंबाकू का सेवन करते हैं, गुटखा खाते हैं, बीड़ी सिगरेट पीते हैं या जो अल्कोहल का भी सेवन करते हैं, तो उनका धातु ये कमज़ोर हो जाता है, पतला हो जाता है धातु, शुक्र धातु वीक हो जाता है।
जी। जी जी।
तो आपको कारण को ज़रूर समझना चाहिए।
जी।
कई बार हम क्या करते हैं, दवाइयाँ खा रहे होते हैं, महंगी महंगी दवाइयाँ आजकल, क्योंकि इस रोग के लिए लोग पता नहीं क्यों इतने महंगी दवाइयाँ बेचते हैं, मुझे समझ नहीं आता। कोई पंद्रह हज़ार की दवाई दे रहा है, कोई बीस हज़ार की दवाई दे रहा है, ऐसा नहीं है। दवाई तो तब तब की जाए, पहले रोग को समझा जाए।
जी।
तो जो लोग स्मोकिंग करते हैं, तम्बाकू खाते हैं, उनका सबसे पहला इलाज क्या है? तम्बाकू छोड़ दीजिए बिल्कुल, गुटखा छोड़ दीजिए, बीड़ी सिगरेट छोड़ दीजिए, शराब मत पीजिए, आपका जो है इसी से रोग ठीक हो जाएगा। क्योंकि जो भोजन हम खाते हैं उससे हमारे सारे धातु बनते हैं, और धातु बनकर के धातु का कमज़ोर होने का कारण यहाँ क्या है? टोबैको। तो उसको छोड़ा जाए। दूसरा फिर ये है कि जब छोड़ देंगे आप उसको, उसके पश्चात आपको कुछ Ayurvedic औषधियाँ बहुत अच्छी हैं, वो आप सेवन करें, लेकिन गर्म चीज़ मत खाइए, नॉन वेज, चाय, कॉफ़ी, मिर्च मसाला, अचार, खटाई, ये बिल्कुल मत खाइए।
ठीक है जी, तो I am sure आपको अपने क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा और आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने का। Thank you so much. Ji doctor साहब, तो वाकई में आपको बहुत अच्छे सारे रीजंस बताए, कॉजेज बताए कि किन किन कारण की वजह से ये शय्या मूत्र जैसा रोग हो सकता है।
जी, Bedwetting का प्रॉब्लम।
हाँ जी, बेड वेटिंग का।
जी
अब हम आपसे जानना चाहेंगे क्या लक्षण है इसके, कैसे पता लगेगा?
देखिए, लक्षण तो इसमें मुख्य रूप से यही होता है कि जब आप नींद में होते हैं, नींद में आपको एक यूरिनेशन का अर्ज होता है, urine पास करने का, और आपको मालूम नहीं चलता। आमतौर पर जब आप जागृत अवस्था में होते हैं, ब्लैडर आपका जब फुल हो जाता है तो आपको urine जाने की अर्ज होती है और आप जा कर के urine पास कर लेते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है कि रात को आप सो रहे हैं और आपको पता नहीं चलता, कभी कभार तो कोई सपना आ रहा होता है और सपने में आपको लगता है कि आप जगे हुए हैं और आप कहीं पर जो है urine के लिए जा रहे हैं। कभी कभार कुछ भी आपको एहसास नहीं होता, आप बिल्कुल जो है गहरी नींद में सोए हुए हैं। बाद में आप जब उठते हैं या आप किसी कारण से जब आपको लगता है कि कुछ बिस्तर गीला है या मेरे कपड़े गीले हुए हैं, तब आपको मालूम चलता है। ये लक्षण है। या दूसरा लक्षण इसमें यह भी है कि दिन के समय में भी अगर बार बार आपको यूरिनेशन लगता है, बार बार urine के लिए जाना पड़ता है, या urine में कहीं आपको जलन होने लगती है, तो इस प्रकार के लक्षण इसमें मुख्य रूप से होते हैं।
जी। और दोस्तों, आज Ayurveda की पाठशाला में हम बात कर रहे हैं Bedwetting के बारे में। आप कहीं मत जाइएगा, हम आपसे मिलेंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद।